नमस्कार, मैं हूं आपके साथ प्रेरणा तलवार और आप देख रहे हैं First Byte.tv. मुंबई में लगातार हो रही बारिश ने अब तक भी थमने का नाम नहीं लिया, जिससे शनिवार को भी भारत की आर्थिक नगरी कही जाने वाली मुंबई की रफ्तार थोड़ी सी रुक गई है। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग की माने तो उत्तर पश्चिमी बंगाल की खाड़ी में कम दबाव बनने के चलते अगले 48 घंटों तक उत्तर कोंकण में भारी बारिश हो सकती है। फिलहाल बड़ी खबर यह है कि बदलापुर और वांगणी के बीच महालक्ष्मी एक्सप्रेस ट्रैक पर पानी भरने के कारण महालक्ष्मी एक्सप्रेस ट्रेन रुक गई है। रेलवे ट्रैक पर पानी भर जाने से ट्रेन में सवार कम से कम 700 लोगों के लिए आफत आ गई है। ये ट्रेन पिछले 9 घंटों से ट्रैक पर फंसी हुई है। लोग भूखे प्यासे हैं, चारों तरफ पानी पानी है। एनडीआरएफ की कई टीमों को बचाव कार्य के लिए लगाया जा चुका है और टीम ट्रेन तक पहुंच गई है। और बताया जा रहा है कि धीरे-धीरे पानी का बहाव कम होने से रेलवे ट्रैक पर बुरी तरह से जो पानी भरा हुआ था वो अब हटने लगा है और ट्रैक दिख रहा है। ट्रेन में फंसे लोगों की संख्या लगभग 700 से भी ज्यादा है और खतरे को देखते हुए एनडीआरएफ की टीम ने अब तक लगभग 400 से 500 लोगों को बाहर निकाल लिया है। सुरक्षित स्थानों पर उनको पहुंचा दिया गया है।
बताया जा रहा है कि ट्रेन में नौ गर्भवती महिला भी सवार थी, जो बुरी तरह से रेलवे ट्रैक पर ट्रेन फंसने के चक्कर में फंसी हुई थी, लेकिन अब एनडीआरएफ की टीम ने नौ की नौ गर्भवती महिलाओं को सुरक्षित ट्रेन से बाहर निकाल लिया है।
रेलवे ट्रैक की हालत ऐसी बताई जा रही है मानो समुद्र के बीच में ट्रेन खड़ी हो। जाहिर है ट्रेन यात्रियों की जान काफी खतरे में है, बचाव कार्य जारी है, लेकिन सैकड़ों की तादाद में लोगों को कैसे बचाया जाए ये एक बड़ी चुनौती है। अब देखने वाली बात यह है कि महालक्ष्मी एक्सप्रेस में किस तरह से एनडीआरएफ बचाव कार्य कर पाता है और लोगों को बचा पाता है। फिलहाल हमें इजाजत दीजिए, लेकिन इस खबर से जुड़ी हर एक अपडेट को जानने के लिए लगातार बने रहिए First Byte के साथ।